साथियों, भगवान क्रश्ण ने अर्जुन से कहा था, नहीं ज्ञाने न सद्धुशम पवित्र में ही बिद्धे ते, अर्थात ज्ञान के समान पवित्र कुछ भी नहीं है, ज्ञान को इस सर्वच्चता देने के बाद उन्होंने एक और बात कही थी, मैव मन अधस्तत्व, मै बुद्धिम निवेश्टय, यानि ज्ञान विज्ञान को हासिल करने के बाद अपने मन को, बुद्धी को क्रश्ण में लगा दो, उनकी भक्ति में समर्पित कर दो, ये विश्वास, ये बल भी एक योग है, जिसे गीता के बारवे अध्याय में भक्ति योग कहा गया है, और इस भक्ति योग का सामर्थ है, बहुत बड़ा होता है, भारत का इतिहास भी इसका साक्षी है, जब भारत गुलामी के गहरे गर्त में फस गया था, अन्याय अत्याचार और सोशन से पीडित भारत, अपने ज्ञान और सक्ति पर ध्यान नहीं लगा पा रहा था, तब ये भक्ति ही थी, जिसने भारत की चेतना को जिवन्त रखा, भारत की पहचान को अक्षुन न रखा, आज विद्वान इस बात का आकलन करते हैं, कि अगर भक्तिकाल की सामाजी क्रांती न होती, तो भारत न जाने कहां होता, किस स्वरूप में होता, लेकिन उस कठीन समय में, चैतन्य महाप्रभु जैसे संतों ने हमारे समाज को भक्ति की भावना से बांदा, उन्होंने विश्वास से आत्मविश्वास का मंत्र दिया, आस्था के भेदभाव, सामाजी उँच नीच, अधिकार अनाधिकार, भक्ति ने इन सब को खत्म करके, शीव और जीव के बीच, एक सीधा सम्मंद बना दिया, साथियों, भारत के इतिहास का अध्यान करें, तो आप ये भी पाएंगे, कि भक्ति की इस डोर को थामे रहने के लिए, अलग-अलग कानखन में, रिशी, महर्शी और मनिशी समाज में आते रहें, अवतरित होते रहें, एक समय, अगर स्वामी विवेकन जैसे मनिशी आये, जिन्नोंने बेद वेदान को पस्चिम तक पहुँचाया, तो वहीं विश्व को जब भक्ति योग को देने की जिम्मेदार आई, तो स्रील प्रभपाज जी और इसकोंड इस महान कार्य का बिड़ा उठाया, उन्होंने भक्ति वेदान को दुनिया की चेतना से जोड़दे का काम किया, ये कोई साधान काम नहीं था, उन्होंने करीब सत्तर साड के उसम्र में इस कौन जैसा वैस्विक मिशन शुरू किया, जब लोग अपने जीवन का दाइरा और सक्रेटा कम करने लगते हैं, ये हमारे समाज के लिए और हर व्यक्ति के लिए एक बड़ी प्रेणा है, कई बार हम देखते हैं, लोग कहने लगते हैं कि उम्र हो गई, नहीं तो बहुत कुछ करते, या फिर अभी तो सही उम्र नहीं हैं, ये सब काम करने के लिए, लेकिन प्रभुपाज स्वामी अपने बच्पन से लेकर के पूरे जीवन तक अपने संकल्पों के लिए सक्रिय रहें, प्रभुपाज जी, समुद्री जहाद से जब अमेरिका गए, तो वो लगवग खाली जेव थे, उनके पास केवल गीता और स्रिमत भागवत की पुझी थी, रास्ते में उन्हें दो-दो बार हार्ट एटेक आया, यात्रा के दर्वियान, जब वो नियूर्क पहुँचे, तो उनके पास खाने की व्यवस्ता भी नहीं थी, रहने के तो ठिकाना ही नहीं था, लेकिन उसके अगले ग्यारा सालों में दुनिया ने जो कुछ देखा, सुरद्धे अट्रल जी के शब्दों में कहें, तो अट्रल जी ने इनके विशे में कहा था, वो किसी चमतकार से कम नहीं था, आज दुनिया के अलग-अलग देशों में सेंक्रो इसकौन मंदीर है, कितने ही गुरुकुल भारतिय संस्कृत्री को जिवन्त बनाये हुए है, इस कौन ने दुनिया को बताया है कि भारत के लिए आस्था का मतलब है, उमंग, उत्सा और उल्लास, और मानवता पर विश्वास। आज अक्सर दुनिया के अलग-अलग देशों में, लोग भारतिय वेश भुशा में किर्टन करते दिख जाते हैं, कपड़े साधे होते हैं, हाथ में ढोलक, मंजीरा जैसे बाद्य यंत्र होते हैं, हरे कृष्ण का संगीत मय किर्टन होता है, और सब एक आत्मिक शांते में जूम रहे होते हैं, लोग देखते हैं, तो उन्हें यही लगता है, कि शायत कोई उत्सव या आयोजन है, लिकिन हमारी यहां तो ये किर्टन, ये आयोजन, जीवन का सहज हिस्सा है, आस्था का ये उल्लास महिस्वरूप, निरंतर, पूरी दुनिया में लोगों को आज ट्रेज से दबे विश्व को नहीं आशार दे रहा है,